नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाइयों के बारे में। देखिए, हमारे शरीर में अलग-अलग जो सिस्टम्स होते हैं, अलग-अलग जो ऑर्गन्स होते हैं, उन ऑर्गन्स और उन सिस्टम की एक स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है। संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि उस ऑर्गन या उस सिस्टम की जो संरचना होती है उसका निर्माण यहाँ पर इस इकाई के द्वारा किया जाता है और उस ऑर्गन या उस सिस्टम में कोई भी कार्य, कोई भी फंक्शन वहाँ पर संपन्न होता है तो वो कार्य भी इस यूनिट के द्वारा किया जाता है, इसलिए इसको संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई कहते हैं। सबसे पहले हम बात करें मानव शरीर की, तो मानव शरीर की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है कोशिका, क्योंकि कोशिका के द्वारा ही हमारे शरीर की हर संरचना का निर्माण होता है और हमारे शरीर में कोई भी फंक्शन जो वहाँ पर परफॉर्म होता है वो भी कोशिका के लेवल पर ही परफॉर्म होता है। बात करें हम Brain की या मस्तिष्क की, तो मस्तिष्क की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है न्यूरॉन, क्योंकि न्यूरॉन के द्वारा ही हमारे Brain के स्ट्रक्चर का निर्माण होता है और वहाँ पर जो भी फंक्शन परफॉर्म होते हैं वो सब न्यूरॉन के द्वारा ही परफॉर्म होते हैं। बात करें वृक्क या Kidney की, तो Kidney की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है nephron, क्योंकि nephron ही वो यूनिट है जो कि हमारी Kidney में ब्लड फिल्ट्रेशन का कार्य करती है और Kidney की संरचना का भी निर्माण करती है। बात करें श्वसन तंत्र या फेफड़े की, तो फेफड़े की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है alveoli, क्योंकि alveoli वो स्ट्रक्चर है जो कि फेफड़े के अंदर पाई जाती है और फेफड़े के अंदर जो सी ओ टू और ऑक्सीजन का जो आदान प्रदान होता है वो कार्य alveoli के द्वारा ही संपन्न होता है। बात करें रक्त परिसंचरण तंत्र या ब्लड Circulatory system की, तो कैपिलरीज या केशिकाएं ही वो यूनिट है जो कि ब्लड Circulatory system की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई कही जाती है। बात करें आनुवंशिकता की या Genetics की, तो Genetics की भौतिक और कार्यात्मक इकाई होती है gene, क्योंकि gene ही वो संरचना है जिसके द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हमारे लक्षणों का ट्रांसफर किया जाता है। तो ये थी हमारी संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई की जानकारी। उम्मीद करते हैं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।